हलो बच्चो स्वागत है सभी बच्चो का आज के सेशन में और प्रिवेस्ट दो क्लासेज मैं ले चुका हूँ एक्सरसाइस 3.1 हमारी चल रही है मैट्रिक्स क्लास 12 की हम पढ़ रहे हैं पांस तक के सवाल हम कर चुके हैं प्रिवेस्ट दोनों क्लासेज का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जाके वो भी चेक आउट कर सकते हैं बिलकुल डिटेल में आपको मैंने सारे सवाल आपको समझाए हैं ताकि एक्जाम्स में आपको कोई भी दिक्कत ना हो अगर वैल्यू चेंज होकर सवाल आए तो नसा चेंज होकर सवाल आए तो भी आप कर सकते हो क्योंकि concept हमारा बिलकुर अच्छे से clear होता जा रहा है question number 6 आज हम देखने वाले हैं आज किस class में और ध्यान से समझेगा हर एक concept को समझते जाएगा जो आगे भी काम आएगा after 12 जब भी आप जैसे भी आप IITs के exam में जाएगे defense के exam में जाएगे जहां भी आप जाएगे वहाँ पर आपको matrix बहुत काम आने वाला है ठीक है देखें find the values of x y z from the following equations भाई इन equations के अंदर से हमें x y z की value निकाना है पहली सवाल तो ध्यान से देखिए हमें एक matrix दिख रही है दो matrix दिख रहे हैं बीच में जो sign है न हमारा equal का sign है बहुत interesting ये सवाल है बीच में दोनों के equal का sign है मतलब ये वाली क्या है equal matrix है समझड़े मेरी बात equal matrix ठीक है ये हमारी equal matrix है equal matrix में values कैसे निकाला जाता है तो भाई हमें अगर ये पता है कि भाई या equal है matrix यहाँ पर भी 2 बाई 2 का है order यहाँ पर भी same order है ठीक है equal matrix है कभी भी ध्यान रखेगा कि जो भी equal matrix होती है न उसके corresponding जो elements होते हैं वो भी equal होते है भाई अब इसको आराम से निकाल सकते हूँ आप लोग कैसे हमें दे रखा है यहाँ पर 4 3 x और 5 यह पहला मेरे पास सवाल है और यहाँ पर हमें दे रखा है y z 1 और 5 अब मैं गहाँ रहा हूँ कि corresponding element जो होते हैं अब यह 4 है पहली matrix का पहली row का पहला element यानिकि यह इस matrix का a 11 है और इस matrix का a 11 यह वाला है तो corresponding का मतलब होता है कि भाईया जो इसमें element है न वही वाल element उसके equal होगा यानिकि इसका जो a 11 है वो इसके बराबर होगा मतलब सीड़ी सी बात है कि 4 बराबर y हमारे पास है मतलब y की value तो सीधी सीधी 4 है हमें सिर्फ compare करना था इस सवाल में कुछ नहीं करना equal matrix में जब इक्वल matrix आती है दूसरा हमारे पास है भाईया जो इसका ये वाला element है वो इसके बराबर होगा मतलब z की value सीधा-सीधा 3 आ गई second सवाल खतम हो गया है अब हमारा बचा है x तो ये वाला x बराबर होगा इसके पहले element की यारे की x बराबर होगा simple सा सवाल था आराम से आप कर सकते थे second सवाल थोड़ा सा टेड़ा दिखाई दे रहा है लेकिन इतना टेड़ा है नहीं आराम से करेंगे देखे x प्लस में 2 है sorry x प्लस में y था वो ना x प्लस में y है ध्यान से देखेगा थोड़ा सा हमने दिखाया जल्दवाजी x प्लस में y है और यहां पर है 5 प्लस में z and this side x 2 है और x y है ये किसके बराबर है ये 6 है 2 है 5 है 8 है मैंने same भही बताया कि आप corresponding को equal कर लीजे आंसर आ जाएगा यानि कि यहां से मैंने एक equation निकाली x प्लस y बराबर है check equation number 1 दूसरा मैंने एक निकाला कि 5 प्लस z ये 5 के बराबर है या 5 प्लस z है ये किसके बराबर है 5 की यहां से z की value कितनी निकल के आजाएगी 0 निकल के आजाएगी क्योंकि इसको तो direct solve कर लेंगे यहां से हम ठीक है अब तीसरी बात यहां से देखिए ठीक है कुछ और हमें यहां से ठीक है नजर आ रहा है यहां पर देखें x y है अब इस x y की जो value है multiply वो 8 दे रखा है सवाल यहीं पर खतम हो जाता है कैसे खतम हो जाता है भाई आप देखो यहां से हमें क्या दे रखा है कि x plus y है न वो हमें 6 दे रखा है यहां कि दोनों का addition 6 और दोनों का multiplication 8 है मतलब simple सी बात है या तो x 4 है और y 2 है या फिर क्या है हमारे पास x हमारे पास क्या है 2 है y बराबर 4 है simple सी बात है क्योंकि दोनों को add करोगे तो 6 आ रहा है और दोनों को multiply करोगे तो 8 आ रहा है यहां से आपका solution आड़ाम से निकल जाता है आप निकालकर भी देख सकते हैं satisfy करा कर भी देख सकते हैं जैसे यहाँ पर अगर हमारा 6 आ गया तो 6 के बराबर है यह हमारा 8 आ गया 8 के बराबर है ये 0 होगा तो ही अब आप देखो क्या कर सकते हो अगर ऐसे compare नहीं करना है और अगर आपके पास ये जो answer आ रहा है ना अगर ये multiple choice वाला सवाल अगर आपके पास आ रहा है तो आप कैसे check करते हैं जैसे मेरे पास ये value है यहाँ पर x plus y plus z बराबर 9 है तो भए हम इन तिनों की क्या values लेकि हमारे पास 9 आ जाए तो एक तो सीधा सा हमारे पास दिमाग में आएगा कि भए ये तीनों को बराबर ले ली से लेकिन आगे देखे x plus z यहाँ पर 5 दे रखा है और y plus z हमारे पास इतना दे रखा है अगर मैं x को क्या लेता हूं 3 लेता हूं z को 2 लेता हूं तो मेरे पास answer आ जाएगा और अगर आपने इन नोनों को 3 और 2 पाँच लिया है यानि कि ये 4 आइडा क्या ये satisfy हो रहा है 4 प्लस 2 बिल्कुल नहीं हो रहा है तो आप ऐसे भी check कर सकते हैं और equation बना कर सकते हैं बिल्कुल equal matrix का बहुत ही आसान सा ये सवाल था तो जब भी equal matrix के सवाल आते हैं अरामसे कर सकते हैं compare कर के अरामसे कर सकते हो अगर मैं इस सवाल को compare करने लगूगा तो अरामसे कर दूगा कैसे? x plus y plus z बराबर 9 मेरे पास है नीचे मेरे पास है x plus में z बराबर 5 इन दों को ध्यान से देखो मैं यहां से x प्लस z ना इसमें से हटा दूआ तो y की value सीधी सीधी 4 मेरे पास आ जाएगी खतम सवा अगर y की value 4 है तो आप इसको ध्यान से देखो y प्लस z बराबर 7 है अगर y 4 है तो z बराबर 3 आ जाएगा और अगर ये 3 है और ये 4 है यानि की total हो गया 7 और इन तीनों की total value है no यानि की x की value सीधी 2 आ गई खतम सवा तो ऐसे आप आराम से सवालों को कर सकते हो अगला सवाल इसमें बहुती बढ़िया है question number 7 equal matrix में ऐसे सवाल आपके exams में बहुत बार पूछे जाते हैं जब भी ऐसे सवाल आए आप आराम से make sure करिएगा कि सवालों को रटना नहीं है पहली बात दो अगर आप class 12 में है और अभी आगे भी आप पढ़ना चाहते हैं बहुत अच्छा करना चाहते हैं आगे competition के exams में तो रटना नहीं है मेरा सीधा सा सवाल है सीधा सा एक suggestion है सभी students के लिए यहां से देखे हमें value निकालनी है ABCD की equal matrix है भाई simple सी बात है यानि कि यह इसके equal होगा तो मेरे पास क्या निकल के आएगा A minus B बराबर minus 1 दूसरा निकल के आएगा 2A plus C बराबर 5 एक हमारे पास आएगा 2A minus B बराबर 0 और एक हमारे पास आएगा 3C plus में D बराबर 13 अब यहां से ABCD की values निकालनी है यह भी देखो A और B की equation है यह भी A और B की equation है यहां से 2A बराबर B मेरे पास आएगा है मतलब B की value 2A हो सकती है इसमें रख दीजे simple सा सवाल है यह इसमें रख दीजे तो मेरे पास क्या आजाएगा A minus 2A बराबर minus 1 यहां पर बचेगा minus A minus 1 तो A की value तो बहुत आसाम से मेरे से निकालनी है और अगर A की value 1 है तो B कितना हो जाएगा भाई B बराबर हो जाएगा 2 अब यहां से देखो इसके अंदर A की value रखे C की निकाल दीजे यानि कि 2A plus C बराबर 5 रखा है A की value 1 है यानि कि 2 into 1 2 ही होता है प्लस में C बराबर 5 C की value आगई 3 अगर C की 3 आगई तो इसमेरे दुम्ट्रा connected है यह आपस में connected है यानि कि देखे 3 into 3 plus में D बराबर 13 तो यह 9 plus D बराबर 13 आजाएगा D की value आजाएगी 4 सवाल यही पर होता है खतम तो यह हमारे जो आज के जो दोनों सवाल थे हमारे जो दोनों सवाल है वो किसके उपर है equal matrix के उपर जब भी matrix equal होती है दो corresponding elements always equal रहेंगे द्यान रखेगा इस बात का ठीक है तो अमीद करूँआ यह दोरों सवाल भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगो question number 6, question number 7 next class में हम इससे आगे सवालों को start करेंगे आगे वाले सवाल हम देखने वाले हैं यहां तक अगर किसी को doubt है तो भाई comment करके जरूर बताएगा आपकी हर एक comment को मैं पढ़ूँगा हर एक comment की queries को आपको solve करूँगा session को share जरू कर दीजे जितने भी आपके students है आपके friends है जो अभी 12 में होने वाले है या current अभी 12 में है तो वो यहां से जाके सीख सकते हैं और कोई भी query हो comment करके बता सकते हैं previous जो classes हमारी हुई है इसमें पहले वाले जो सवाल जिसको देखने है उसकी link आपको वीडियो को description में मिल जाएगी जैहिन मिलते हैं next class